कहानी की शुरुआत में हम एक जंगल में डॉक्टर वॉटसन नाम के एक साइंटिस्ट को अपने दो असिस्टेंट और एक रोबोट के साथ किसी चीज की खोज करते हुए देखते हैं। डॉक्टर वॉटसन को जब एक प्राचीन चट्टान पर बने कुछ अजीब से सिंबल और एक डियर की आकृति दिखाई देती है तो वो बहुत खुश होते हैं, क्योंकि सालों से वो जिस मिस्टीरियस फैंटेस्टिका ट्राइब की खोज कर रहे थे उसके सबूत आज फाइनली उनको मिल गए थे। वो अपने असिस्टेंट को बताते हैं कि सालों पहले फैंटास्टिका नाम की इस रहस्यमयी जगह पर डियर ट्राइब के लोग रहा करते थे, जो डियर की पूजा करते थे और उनके मरने के बाद उनकी सींग को उस जगह के चारों तरफ दफना दिया करते थे। डॉक्टर वॉटसन को डियर ट्राइब के गॉड Golden Deer की मैजिकल सींग की खोज थी, जो डियर ट्राइब के लोगों ने उसी जगह पर कहीं छुपा कर रखा था। वहीं पर डॉक्टर वॉटसन की रोबोट को जब खोज के दौरान एक अजीब सी गुफा दिखाई देती है तो वो उसके अंदर research करने के लिए चली जाती है। अगले सीन में हम लॉगर विक को देखते हैं, जो पेड़ों को काटकर अमीर बनने का सपना देख रहा था, लेकिन जब वो पेड़ काटने के लिए जाता है तो उसके सामने ब्रैम्बल और ब्रायर नाम के दो भालू आ जाते हैं, जो लॉगर विक को पेड़ काटने से रोकते हैं। लॉगर ब्रैम्बल और ब्रायर से बचकर वहां से भागने लगता है और वो दोनों भाई लॉगर का पीछा करते हैं। वहीं दूसरी तरफ डॉक्टर वॉटसन की रोबोट गुफा के अंदर जाकर वहां के पत्थरों को स्कैन करके जानकारी इकट्ठा करने की कोशिश कर रही थी और डॉक्टर वॉटसन बाहर से उसे ऑपरेट कर रहे थे, लेकिन तभी अचानक से गुफा की दीवारें गिरने लगती है, पर डॉक्टर वॉटसन की रोबोट किसी तरह गुफा से बाहर आने में कामयाब रहती है। रोबोट देखती है कि वहां पर पहले से ही मैरी, डेविड और क्लार्क नाम के तीन एजेंट मौजूद थे, जिन्होंने डॉक्टर वॉटसन के साथ ही उनके दोनों असिस्टेंट को बंदी बना रखा था। डॉक्टर वॉटसन रोबोट को जल्द से वहां से भागने को कहते हैं, क्योंकि उसके पास Golden Deer के पास पहुंचने का इन्फॉर्मेशन था। डॉक्टर के कहने पर रोबोट तीनों एजेंट से बचकर भागने लगती है और वो तीनों रोबोट का पीछा करते हैं। वो रोबोट भागते हुए विक से टकरा जाती है, क्योंकि विक भी ब्रैम्बल और ब्रायर से बचकर भाग रहा था। अब तभी वहां पर वो तीनों असिस्टेंट भी आ जाते हैं, जो किसी भी तरह से उस रोबोट को पकड़कर उससे वो इन्फॉर्मेशन हासिल करना चाहते थे। एजेंट्स को देखकर रोबोट डर जाती है और विक के साथ ही वहां से भागने लगती है, क्योंकि टकराने की वजह से वो दोनों एक दूसरे से जुड़ गए थे। वो तीनों असिस्टेंट विक और रोबोट पर हमला करते हुए उनका पीछा करते हैं और इधर ब्रेम्बल ब्रायर भी उनका पीछा कर रहे थे, क्योंकि वो विक को अब उन अनजान एजेंट्स के हमले से बचाने वाले थे। विक और रोबोट एजेंट से बचकर भागते हुए एक खाई में गिर जाते हैं, जिससे वो एजेंट उन्हें देख नहीं पाते और वापस चले जाते हैं। खाई से नीचे गिरने की वजह से रोबोट ऑफ हो गई थी, इसलिए विक उसे अपने साथ अपने घर ले आता है, जहां पर वो रोबोट को रिपेयर करके उसे ठीक कर देता है और इस काम में ब्रेम्बल ब्रायर भी उसकी मदद करते हैं। ऑन होने के बाद रोबोट अपना नाम कोको बताती है। ब्रायर कोको को बहुत पसंद आती है और वो उससे दोस्ती करना चाहता था। कोको उन्हें बताती है कि वो तीनों एजेंट उसका पीछा इसीलिए कर रहे थे ताकि वो उससे फैंटास्टिका के छुपे हुए खजाने तक पहुंचने का मैप हासिल कर सके और कोको किसी भी तरह उनसे पहले फैंटास्टिका के डियर ट्राइब में छुपे हुए Golden Deer के सींग हासिल करना चाहती है। विक को जब ये पता चलता है कि कोको किसी खजाने को ढूंढने के मिशन पर है तो वो भी उसके साथ जाने के लिए राजी हो जाता है ताकि खोज में मिले हुए खजाने से वो भी अमीर हो जाए और अपने सपनों को पूरा कर सके। कोको उन्हें गुफा में मिले प्राचीन मैप दिखाती है, लेकिन उन्हें मैप के बारे में कुछ भी समझ नहीं आता, इसीलिए वो शहर से एक ऐसे आदमी को ढूंढ कर लाते हैं जिसे फैंटास्टिका और डियर ट्राइब के बारे में पता था। वो आदमी उन्हें बताता है कि किस प्रकार हजारों साल पहले जब एक शिकारी शिकार पर निकला और काफी लंबा सफर तय करने के बाद भी उसे कोई जानवर नहीं मिला जिसका वो शिकार करे और वो बर्फ में थक कर गिर गया। बर्फीले तूफान में शिकारी को लग रहा था कि अब उसका बचना इम्पॉसिबल है, लेकिन तभी उसे एक Golden Deer दिखाई दी जो शिकारी को बचाकर अपने साथ ले गई। शिकारी जब होश में आया तो बर्फ पिघल चुकी थी और चारों तरफ हरियाली थी, लेकिन गोल्डन हिरन वहां से गायब थी और सिर्फ उसकी गोल्डन सींग वहां पर मौजूद थी। शिकारी ने फैंटास्टिका के डियर ट्राइब का निर्माण किया, जहां के लोग हिरन को गॉड की तरह पूजते थे और वो गोल्डन सिंह डियर ट्राइब में ही कहीं मौजूद है। वो आदमी उन्हें फैंटास्टिका के डियर ट्राइब का लोकेशन भी बताता है, जिसके बाद वो सब फैंटास्टिका के डियर ट्राइब की खोज में निकल पड़ते हैं। वहीं दूसरी तरफ वो तीनों एजेंट उनका पीछा करते हुए विक के घर पर आ जाते हैं और वहीं पर उन एजेंट को उस आदमी के बारे में भी पता चल गया था जिसने कोको को फैंटास्टिका का लोकेशन बताया था, इसीलिए वो तीनों उस आदमी के शॉप पर जाते हैं, जहां पर वो उसे डराकर फैंटास्टिका का लोकेशन पता कर लेते हैं और वो तीनों भी फैंटास्टिका की खोज में निकल पड़ते हैं। ब्रैम्बल, ब्रायर और विक कोको के साथ सफर को खूब एंजॉय कर रहे थे और काफी मुश्किलों का सामना करने के बाद फैंटास्टिका तक वो पहुंच जाते हैं। वहां पर आकर ब्रैम्बल और ब्रायर की बचपन की यादें ताजा हो जाती है और उन्हें याद आता है कि किस प्रकार बचपन में जब वो दोनों एक गड्ढे में गिर गए थे तब एक नकाबपोश ने शिकारी से उनकी जान बचाई थी, जिसके पास दो सुनहरे पंख थे। इसके बाद वो सभी ग्रेट ग्लेशियर के अंदर आ जाते हैं, जहां पर एक प्राचीन गुफा के अंदर जाने पर कई खतरनाक रास्तों से होते हुए वे सभी एक ऐसी जगह पर पहुंच जाते हैं जहां पर बर्फ के गोले के अंदर कुछ खास प्रकार के पत्थरों पर बने निशान रखे हुए थे। कोको ब्रैम्बल, ब्रायर, विक और सूरज की रोशनी की मदद से उस लोकेशन का पता लगाने में कामयाब रहती है जहां पर उन्हें पहुंचना था। और जब बर्फ को तोड़कर वो सभी उस पार जाते हैं तो वहां पर बिल्कुल बीच में हिरन की एक बर्फ की सींग रखी हुई थी, जिसके अंदर गोल्डन सींग तक पहुंचने का मैप भी रखा हुआ था। मैप देखकर वो सभी बहुत खुश होते हैं और विक दौड़ते हुए मैप की तरफ भागता है ताकि बर्फ को तोड़कर मैप हासिल कर ले, लेकिन तभी वहां पर तीनों एजेंट भी उनका पीछा करते हुए वहां पर आ जाते हैं। वहीं ब्रायर मैप हासिल करने में कामयाब हो गया था, इसीलिए वो सभी मैप लेकर एजेंट से बचकर भागने लगते हैं और तीनों एजेंट उन सभी का पीछा करते हैं। कोको ब्रैम्बल, ब्रायर और विक के साथ खतरनाक रास्तों से एजेंट से बचकर भाग रही थी, लेकिन जल्द ही एजेंट विक और कोको को पकड़ लेते हैं। लेकिन इससे पहले कि वो कोको से मैप हासिल करते, वहां पर ब्रैम्बल और ब्रायर आ जाते हैं, जो विक और कोको के साथ बर्फ की दीवार को तोड़ते हुए दूसरी तरफ निकल जाते हैं। ग्लेशियर के दूसरी तरफ आकर वो सभी पूरी तरह से हैरान थे, क्योंकि ग्लेशियर के दूसरी तरफ एक अलग ही खूबसूरत सी दुनिया मौजूद थी, जिसे प्राचीन कहानियों में फैंटास्टिका के नाम से जाना जाता था। वहाँ की खूबसूरती को देखकर वो बहुत खुश थे। अब तीनों एजेंट भी उनका पीछा करते हुए फैंटास्टिका पहुंच जाते हैं, जो ब्रैम्बल, ब्रायर, वीक और कोको पर हमला करना शुरू कर देते हैं, क्योंकि वो किसी भी तरह उनसे Golden Deer के सींग तक पहुंचने का मैप हासिल करना चाहते थे। कोको अपने फ्रेंड की मदद से एजेंट से बचकर भागने की कोशिश करती है, लेकिन वो एजेंट के हमलों से ज्यादा देर तक बच नहीं पाती। अब इससे पहले कि एजेंट्स कोको को मारकर उससे मैप हासिल करते, वहां पर लूसी आ जाती है, जो कोको को बचा लेती है।
लूसी फैंटास्टिका के डियर ट्राइब की आखिरी बची हुई वंशज थी। अब मैरी और डेविड लूसी पर अपने एडवांस वेपन से हमला करने लगते हैं और वहीं दूसरी तरफ क्लार्क ब्रैम्बल ब्रायर वीक और कोको के ऊपर हमला कर रहा था। लूसी फैंटास्टिका के जहरीले फलों और अपने तीर की मदद से मैरी और डेविड के सारे एडवांस वेपन को तोड़कर उन्हें हरा देती है और वहीं दूसरी तरफ विक भी कोको के मदद से क्लार्क को हरा देता है। खुद को खतरे में देखकर तीनों एजेंट वहां से भाग जाते हैं। ब्रैम्बल ब्रायर लूसी को अपनी और अपने दोस्तों की जान बचाने के लिए thanks बोलना चाहते थे, लेकिन अब वो वहां से जा चुकी थी। इसके बाद सभी फैंटास्टिका के रहस्यमयी जंगलों में चारों तरफ घूमकर कोई खाने की चीज ढूंढने लगते हैं, लेकिन इस दौरान उन्हें काफी मुश्किलों का सामना करना पड़ता है क्योंकि फैंटास्टिका में जिन्हें वो फल समझ रहे थे वो सभी रहस्यमयी जीव थे। पहली बार ऐसे रहस्यमयी और खतरनाक जीव देखकर वो सभी पूरी तरह से हैरान थे। अब इससे पहले कि वो अनजाने में जहरीले फल खाते, वहाँ पर लूसी आ जाती है जो उन्हें ऐसे फलों के बारे में बताती है जिन्हें खाया जा सकता था। फल खाकर और लूसी से एक बार फिर से मिलकर वो सभी बहुत खुश थे। लूसी उन्हें बताती है कि इस जगह को उसके ग्रैंडफादर ने बनाया था जो Golden Deer की पूजा करते थे, लेकिन सालों पहले वो Golden Deer के पास आसमान में चले गए और तब से लूसी अकेली ही रहती है। इसके बाद वो सभी मिलकर लूसी के साथ फैंटास्टिका के रहस्य को एक्सप्लोर करते हैं और खूब एंजॉय करते हैं। वहीं दूसरी तरफ तीनों एजेंट जब अपने बॉस पीटर के पास पहुंचते हैं तो वो उन्हें इस हाल में देखकर बहुत गुस्सा होता है क्योंकि वो किसी भी तरह से गोल्डन सिंह को हासिल करना चाहता था। इसीलिए इस बार वो खुद भी तीनों एजेंट के साथ टेलीपोर्ट होकर फैंटास्टिका आ जाता है, जहां पर वो रहस्यमयी और प्यारे जानवरों को देखकर अपने बचपन की यादों में खो गया था कि किस प्रकार बचपन में पढ़ाई के अलावा ना तो उसे कार्टून देखने दिया जाता था और ना ही खेलने दिया जाता था। पीटर अपनी सारी यादें भुलाकर गोल्डन सिंह की तलाश में आगे बढ़ता है क्योंकि वो Golden Deer के गोल्डन सिंह की मदद से अपनी लाइफ की बुरी यादों को बदल सकता था और काफी अमीर बन सकता था। वहीं दूसरी तरफ ब्रैम्बल ब्रायर वीक और कोको का एक बड़ा सा बग पीछा करने लगता है क्योंकि उन्होंने गलती से उसके बच्चे को उठा लिया था। उस बग से बचकर भागते हुए वो सभी रहस्यमयी पेड़ों के बीच में फंस जाते हैं जिनके बीज अचानक से बड़े होकर उन्हें अपने अंदर खींचकर मारने लगते हैं। लेकिन तभी वहां पर लूसी आ जाती है जो शंख बजाकर सारे पौधों को शांत करके उन सभी को बचा लेती है। बग अपने बच्चे को वापस पाकर बहुत खुश होता है और वहां से चला जाता है। इसके बाद वो सभी लूसी के साथ फैंटास्टिका को एक्सप्लोर करते हुए एक बड़े से फ्लावर के अंदर आ जाते हैं, जहां से ऊपर एक रहस्यमयी आसमान दिखाई दे रहा था। लूसी सभी को बताती है कि उसके ग्रैंडफादर उसे बताते थे कि हजारों साल पहले Golden Deer उनके ट्राइब के लोगों के साथ मिलकर रहती थी और जब भी वो मुसीबत पड़ने पर शंख बजाते थे तो Golden Deer आकर उनकी मदद करती थी। कोको जब लूसी से गोल्डन सिंह के बारे में पूछती है तो वो बताती है कि गोल्डन सिंह डियर ट्राइब में ही मौजूद है और गोल्डन सिंह की पावर की मदद से ही फैंटास्टिका इतना हरा भरा और खूबसूरत है। इस पर ब्रैम्बल कहता है कि हम उन एजेंट्स को किसी भी हाल में गोल्डन सिंह हासिल नहीं करने देंगे और गोल्डन सिंह की हिफाजत करेंगे।
सभी ब्रैम्बल के इस बात से एग्री करते हैं। रात होने पर वो सभी उस बड़े से फ्लावर के अंदर ही सो जाते हैं, लेकिन जब सुबह होती है तो ब्रैम्बल ब्रायर देखते हैं कि कोको ऑफ थी। वो किसी तरह कोको को ऑन करते हैं, जो उन्हें बताती है कि रात में वीक उसे ऑफ करके मैप चुरा कर भाग गया। ये सुनकर सभी वीक पर बहुत गुस्सा होते हैं और उसके पीछे जाते हैं। अगले सीन में हम वीक को देखते हैं जो मैप चुरा कर भाग रहा था और सोच रहा था कि गोल्डन सिंह हासिल करने के बाद वो अमीर बन जाएगा और अपने बचपन के सपनों को पूरा करेगा। लेकिन तभी उसके सामने पीटर अपने तीनों एजेंट के साथ आ जाता है, जो अपने टेलीपोर्टेशन डिवाइस की मदद से वीक से मैप हासिल कर लेता है। अब वहाँ पर ब्रैम्बल ब्रायर भी कोको और लूसी के साथ आ गए थे, लेकिन इससे पहले कि वो मैप को हासिल करने के लिए पीटर और उसके एजेंट पर हमला करते वो सभी टेलीपोर्ट होकर वहाँ से गायब हो जाते हैं। ब्रैम्बल ब्रायर, कोको और लूसी भी वीक से गुस्सा होकर उसे जंगल में अकेला छोड़कर वहाँ से चले जाते हैं, क्योंकि उसने उन सभी को धोखा दिया था। सभी के जाने के बाद वीक को अपनी गलती का एहसास होता है और साथ ही अब फैंटास्टिका के जानवर उसका साथ देने के लिए उसके साथ थे। वहीं दूसरी तरफ पीटर नक्शे की मदद से अपने तीनों असिस्टेंट के साथ लगातार आगे बढ़ रहा था और वो रास्ते में पड़ने वाले ब्रिज को भी तोड़ देते हैं ताकि लूसी अपने साथियों के साथ उसका पीछा ना कर सके। लूसी जब वीक, ब्रैम्बल, ब्रायर और कोको के साथ रास्ते में होती है तो टूटे हुए रास्ते को देखकर वो बहुत दुखी थी, लेकिन वो इतनी आसानी से हार मानने वाली नहीं थी, इसीलिए वो फैंटास्टिका के एक बड़े से पक्षी की मदद से अपने साथियों के साथ आगे बढ़ती है। पीटर किसी तरह बहुत मुश्किल से डियर ट्राइब के उस जगह पर पहुंचने में कामयाब रहता है जहां पर वो गोल्डन सिंग रखी हुई थी और साथ ही चारों तरफ ट्राइब के लोगों ने Golden Deer के सिंग दफना रखे थे। पीटर के एजेंट जब गोल्डन सिंग को हासिल करने की कोशिश करते हैं तो वो ऐसा कर नहीं पाते, क्योंकि गोल्डन सिंग के चारों तरफ एक ग्रेविटेशनल फोर्स मौजूद थी जो अंदर आने वाले सभी लोगों को टेलीपोर्ट करके किसी दूसरी जगह पर भेज दे रही थी। अब वहां पर लूसी भी अपने साथियों के साथ आ जाती है, जिसे देखकर पीटर अपने असिस्टेंट को उन सभी को रोकने के लिए बोलकर खुद अपने ग्रेविटेशनल डिवाइस की मदद से एक पोर्टल बनाने की कोशिश करने लगता है ताकि वो उस गोल्डन सिंग को हासिल कर सके। इधर ब्रैम्बल ब्रायर और लूसी उन तीनों एजेंट से फाइट करके उनका ध्यान भटकाते हैं और इस मौके का फायदा उठाकर कोको गोल्डन सिंग तक पहुंचने की कोशिश करती है, लेकिन जल्दी उन एजेंट्स को इसके बारे में पता चल जाता है और वो सभी को छोड़कर कोको के ऊपर हमला कर देते हैं। अब इससे पहले कि वो एजेंट कोको को कोई नुकसान पहुंचाता, वहां पर विक एक बड़े से बग के साथ आता है और वो कोको को बचा लेता है। विक को देखकर सभी बहुत खुश होते हैं और विक कोको को गोल्डन सिंग के पास पहुंचाकर बग से एजेंट पर हमला करना शुरू कर देता है। कोको जो इस समय वहां पर मौजूद थी वो पोर्टल के अंदर जाकर पीटर को गोल्डन सिंग हासिल करने से रोकने की कोशिश करती है, लेकिन वो ऐसा कर नहीं पाती और पीटर गोल्डन सिंग को हासिल करने में कामयाब हो जाता है। गोल्डन सिंग को जैसे ही पीटर अपने हाथों में उठाता है वहां का मौसम बदलना शुरू हो जाता है और देखते ही देखते हरा भरा और खूबसूरत सा वो फैंटास्टिका एक उजड़े हुए काले फैंटास्टिका में बदल जाता है और चारों तरफ तूफान आना शुरू हो जाते हैं, क्योंकि गोल्डन सिंग के मैजिकल पावर की वजह से ही वो जगह इतनी खूबसूरत बनी थी। अब पीटर अपने तीनों एजेंट के साथ टेलीपोर्ट होकर वहां से जाने लगता है और वहीं दूसरी तरफ चट्टान टूटने की वजह से कोको दूसरी तरफ चली जाती है।
जहां पर उसे पता चलता है कि ये सब उस शंख को बजाकर ठीक किया जा सकता है, जिसके बजाने से Golden Deer उनकी मदद के लिए आ जाएंगी। कोको किसी तरह से उस शंख को हासिल कर लेती है, लेकिन इस दौरान वो खाई में गिरने लगी थी। लेकिन विक किसी तरह कोको का हाथ पकड़ लेता है क्योंकि वो कोको को खोना नहीं चाहता था। कोको उसे समझाती है कि वो उसे नहीं बचा सकता, इसीलिए सब कुछ ठीक करने के लिए वो शंख को बजाए। और फिर इसके बाद कोको अपने हाथ को खुद से अलग करके नीचे खाई में गिर जाती है, जिसे देखकर विक बहुत दुखी होता है। इधर पीटर की टेलीपोर्टेशन डिवाइस खराब होने की वजह से वो वहां से भाग नहीं पाता और इससे पहले कि विक के साथी भी तूफान में मारे जाते वो शंख बजाने लगता है, जिससे वो तूफान रुक जाता और गोल्डन सिंह पीटर के हाथों से छूटकर हवा में तैरने लगता है, जो कि अगले ही पल Golden Deer गॉड में बदल जाता है। अब एक एक करके वो सभी Golden Deer जिंदा होकर डियर गॉड की तरफ जाने लगती है, जिनकी सींग को ट्राइब के लोगों ने जमीन में दफनाया था। वहां मौजूद सभी लोग ये देखकर पूरी तरह से हैरान थे और उन्हें अपनी आंखों पर विश्वास नहीं हो रहा था। अब उस Golden Deer गॉड के साथ ही सारे डियर फैंटास्टिका के चारों तरफ दौड़ने लगती है और वो जहां से भी गुजरती वो जगह पहले की तरह खूबसूरत और प्यारी बन जाती। और इसी तरह Golden Deer वापस से फैंटास्टिका को खूबसूरत और प्यारी बना देती हैं। और जब वो पीटर के पास से गुजरती है तो पीटर की सारी बुरी यादें अच्छी यादों में बदल जाती है, जिससे वो भी एक अच्छा इंसान बन जाता है। सब कुछ वापस से ठीक होने पर सभी बहुत खुश थे, लेकिन विक बिल्कुल भी खुश नहीं था क्योंकि उसने अपनी फ्रेंड कोको को खो दिया था। लेकिन तभी कोको वहां पर फैंटास्टिका के उन छोटे जीवों के साथ उड़ते हुए आ जाती है जिन्होंने कोको को खाई में गिरने से बचाया था। उसे वापस से देखकर सभी बहुत खुश थे। और इसी के साथ ये मूवी यहीं पर खत्म होती है। तो वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लें।